Friends, Uttar Pradesh PSC के एग्ज़ाम्स के लिए जो नया सिलेबस है उसमें पेपर फाइव में एक टॉपिक है NGOs in Uttar Pradesh, issues, contribution और इम्पैक्ट। इसी टॉपिक को कवर करने के लिए हम आज का लेक्चर आपके सामने ला रहे हैं। सो NGOs के बारे में ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग देगा आपको, और साथ में पर्टिकुलरली जो इश्यूज़ हैं उत्तर प्रदेश में NGOs के और उत्तर प्रदेश के जो NGOs हैं वो सब्सिक्वेंटली इस लेक्चर के बाद अगले लेक्चर्स में मैं आपके समक्ष लेके आऊँगा। सो non governmental organisations क्या होती हैं बेसिकली? ये है non governmental organisation, non profit nature की होती हैं और ये इंडिपेंडेंट होती हैं किसी भी गवर्नमेंट से, मतलब गवर्नमेंट का मिनिमम हस्तक्षेप होता है। मेनली प्राइवेट इंडिविजुअल्स जब ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में आते हैं, सिविल सोसाइटी का जो ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म है वो एनजीओ के रूप में आपको दिखाई देता है। So there are organised on community, national, international level पे हो सकते हैं, आ, किसी कम्युनिटी के आधार पे हो सकते हैं, राष्ट्रीय आधार पे हो सकते हैं और इंटरनेशनल आधार पे भी हो सकते हैं, जैसे ग्रीन पीस इंटरनेशनल, ये भी आपने सुना होगा। सो, इनका जो उद्देश्य है कई का सोशल या पॉलिटिकल गोल्स को भी सर्व करना है, ह्यूमैनिटेरियन कॉजेज़ को, जैसे कहीं पर वॉर हो जाती है, जैसे सीरिया में या सोमालिया में ड्राउट्स आ जाते हैं, वहाँ पर भी ऐसी जो non governmental organisation है जाके काम करती हैं। कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं इनको, क्या फीचर्स हैं इनके जो अन्य ऑर्गेनाइजेशंस के जो फंक्शंस हैं, चाहे वो कंपनी हो या बोर्ड हो, कमीशंस हो, उनसे अलग करते हैं। तो ये जो फीचर्स हैं वो हैं कि ये मेनली प्राइवेट इंडिविजुअल्स के एक साथ आने से होती है, जो कि किसी सोशल प्रिंसिपल्स में बिलीव करते हैं, और इनका जो उद्देश्य होता है वो development to communities they are serving, किसी भी कम्युनिटी को सर्व करने के लिए इनका उद्देश्य होता है। और ये सेक्टर वाइज भी हो सकते हैं। बहुत सारे आपने एजुकेशन के क्षेत्र में देखे होंगे, या मिड डे मील के क्षेत्र में अक्षय पात्रा फाउंडेशन का नाम सुना होगा, child rights and you cry का नाम सुना होगा, गूंज का नाम सुना होगा, स्माइल का नाम सुना होगा। बहुत सारे ऐसे NGOs आपने देखे सुने होंगे। सोशल डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन होती है, सोशल डेवलपमेंट मतलब सामाजिक जो उत्थान के लिए कार्य करने वाली ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में आ जाते हैं जब, तो एनजीओ होते हैं वो। ये इंडिपेंडेंट हैं, डेमोक्रेटिक हैं, ज़्यादा व्यू पॉइंट्स को अपने अंदर समावेशन कर लेते हैं, बहुत ज़्यादा क्लोज्ड ऑर्गेनाइजेशन नहीं होती, ओपन आइडियाज़ के साथ काम कर सकती हैं। नॉन सेक्टेरियन पीपल ऑर्गेनाइजेशन होती है। मेनली ये ऐसा नहीं है कि किसी विशेष जाति धर्म से संबंधित हो, कुछ हो सकती हैं पर मेनली क्या है ऐसा नहीं देखने को मिलता है। और पीपल्स ऑर्गेनाइजेशन है लोगों के द्वारा अपने आप एक साथ आए हुए और लोगों को एम्पावरमेंट करने के लिए सोशल इकोनॉमिक मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज़ को, जो मार्जिन्स पे चढ़ी चली गई हैं कम्युनिटीज़, मार्जिन्स पे जाने का मतलब है मेन स्ट्रीम जो मुख्य धारा से अलग हो गई हैं। जैसे अगर हम देखें कूड़ा बीनने वाले, रैग पिकर्स जो हैं, या डेस्टिट्यूट जो लोगों के पास घर नहीं है, या फिर ऐसे लोग जो कि ग्रसित हैं ड्रग्स के चंगुल में आ गए हैं, या फिर आप स्लम्स में रह रहे हैं, कोई आय के साधन नहीं है, वहाँ पर भी ये बहुत काम करते हैं। और ज़्यादातर एनजीओ किसी पॉलिटिकल पार्टी से एफिलिएटेड नहीं होते हैं मैक्सिमम, परंतु कई बार पॉलिटिकल पार्टीज अपने इंटरेस्ट को फर्दर करने के लिए ऐसे NGOs को फंडिंग तो करती हुई दिख पाई जाती हैं। अब रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन की बात करें NGOs की, इंडिया में रजिस्ट्रेशन NGOs का तीन सेगमेंट में होता है, सोसाइटीज़, ट्रस्ट और चैरिटेबल कंपनीज। तो सोसाइटीज़ के रूप में जब स्टैब्लिश किए जाते हैं तो वो सोसाइटीज़ रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के में ट्रस्ट के रूप में होते हैं। बहुत सारे आपने ट्रस्ट के रूप में चीज़ें होती हुई देखी होंगी, इवन यूनिवर्सिटीज़ को भी, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ को ट्रस्ट के रूप में चलाया जाता है और भी ट्रस्ट स्टैब्लिश किए जाते हैं। तो ट्रस्ट एक्ट 1882 और जो प्राइवेट ट्रस्ट हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के इंडियन ट्रस्ट एक्ट और public ones are registered under state legislature concern. जो पब्लिक ट्रस्ट हैं वो स्टेट लेवल पे जो अन्य अन्य राज्यों में रजिस्टर्ड होते हैं। इसके अलावा चैरिटेबल कंपनी के रूप में भी ये रजिस्टर हो सकते हैं और 2013 के कंपनीज एक्ट का सेक्शन 8 में इसका प्रबंध है। इसके अलावा यहाँ पर इनको ऐसे रजिस्ट्रेशन से फ़ायदा ये होता है कि बहुत सारा लोन्स इन्हें मिल जाता है और इसके अलावा ये ये ट्रस्ट और सोसाइटीज़ को मिलने में मुश्किल होती है। साथ में ये इनकी जो इनकम है वो भी टैक्सेबल फॉर्म में हो जाएगी यदि ये आपकी चैरिटेबल कंपनीज के रूप में अभी अपने को रजिस्टर्स करेंगे। बहुत तरीके के NGO यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं। कुछ आपकी इंटरनेशनल वाटर फॉर पीपल और लेक नेट, लेक्स को बचाने के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू एफ, और इसके अलावा आप देख रहे हैं ग्रीन क्रॉस, IUCN। अब कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन देखते हैं इंडिया में, भारत में कुछ कॉन्स्टिट्यूशन में आस्पेक्ट हैं जो कि डायरेक्टली एनजीओ को प्रभावित करते हैं। जैसे 19(1) सी आर्टिकल है जो हमारा फंडामेंटल राइट में राइट टू फॉर्म एसोसिएशंस है। तो एनजीओ भी क्या है, सिविल सोसाइटी की ऑर्गेनाइज्ड एसोसिएशन होती है। इसके अलावा आर्टिकल 43 में जो कि directive principle of state policies के अंदर आता है, वहां पर कोऑपरेटिव्स इन रूरल एरियाज को बढ़ाया बढ़ावा देने के लिए प्रबंध है। इसके अलावा कॉन्कुरेंट लिस्ट में एंट्री 28 है, जहां पर केंद्र और राज्य सरकारें दोनों दोनों मिलके कुछ नियम कानून बना सकती हैं। चैरिटीज एंड चैरिटेबल इंस्टीट्यूशंस की बात होती है, charitable and religious endowments and religious institutions की बात होती है, वहाँ भी ये इनका एक तरीके से मैनेजमेंट के लिए प्रबंध है। कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ जो कि बाद में एक एक्ट लाके इंट्रोड्यूस किया गया, पार्ट नाइन बी में आपको देखने को मिलता है। स्टेट लिस्ट में भी आपकी एंट्री 32 है जो वो ऐसे ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड है जो एनजीओ फॉर्म की ऑर्गेनाइजेशन है। अब role of non governmental organisations क्या है, आप सभी जानते ही होंगे और, और आप psc की तैयारी कर रहे हैं और अपने अपने राज्यों में पीसीएस के एग्जाम देने वाले हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि इनका कंट्रीब्यूशन क्या है और इश्यूज क्या हैं। सो कंट्रीब्यूशन देखते हैं, इश्यूज वाला लेक्चर मैं अगले हफ्ते अगले दिन लाऊंगा, नेक्स्ट डे कल को। सो ये आप देखते रहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है role of non governmental organisations, ठीक है। सो एडवोकेसी करना, social safety valve role, advocacy मतलब किसी के मुद्दों को बढ़ाना, किसी के मुद्दों को प्रमुखता से उठाना। अब आप देखेंगे जैसे सफाई कर्मचारी आंदोलन, सफाई कर्मचारी आंदोलन है या आरटीआई से रिलेटेड मुद्दे हैं, मजदूर किसान शक्ति संगठन, नर्मदा बचाओ आंदोलन, तो ऐसे आंदोलन भी क्या है, एडवोकेसी करते हैं और एनजीओ के रूप में स्टैब्लिश भी होते हैं। ये ये कई तरीके से सेफ्टी वॉल भी प्रोवाइड करते हैं, लोगों का जो गुस्सा है उसको भी शांत करने में, उनकी बातें सरकार तक पहुंचाने का भी काम करते हैं। गवर्नमेंट के परफॉर्मेंस को ये कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, जो रोल है इनका, तो गवर्नमेंट की अकाउंटेबिलिटी बढ़ा सकते हैं। अब गवर्नमेंट की अकाउंटेबिलिटी बढ़ाने का मतलब है बहुत सारे एनजीओ जो हैं वो सोशल ऑडिट से भी जुड़े हुए हैं, सोशल ऑडिट से भी जुड़े हुए हैं बहुत सारे एनजीओ और रिलेटेड सिविल सोसाइटी के ऑर्गेनाइजेशन, जैसे मजदूर किसान शक्ति संगठन, ये, ये आरटीआई से जुड़ा रहा है। अरुणा रॉय और निखिल डे ऐसे जो व्यक्ति हैं उन, उनका एसोसिएशन रहा है मजदूर किसान शक्ति संगठन का। और इसके अलावा they also introduce innovation and flexibility in policy making. कोई भी, अब याद रखिएगा पब्लिक पॉलिसी आपका एक और टॉपिक है, तो पॉलिसी मेकिंग, अगर कोई भी पॉलिसी नहीं बन रही है, जैसे न्यू एजुकेशन पॉलिसी बनी, या फिर आपकी यूथ पॉलिसी है, बायोफ्यूल पॉलिसीज है, और भी बहुत सारी पॉलिसीज हैं भारत में, उनको बेहतर ढंग से बनाने के लिए एनजीओ क्या करते हैं, गवर्नमेंट को data, ground report, surveys provide करते हैं और इनका बहुत महत्वपूर्ण रोल है वहां पर। They enhance efficiency of delivery of many services at local level. अब जैसे पीडीएस से जुड़े, जुड़े हुए हैं या फिर अक्षय पात्रा फाउंडेशन जो मिड डे मील से जुड़ा हुआ है, तो किसी भी डिलीवरी करना किसी भी गवर्नमेंट की सर्विसेज की ग्राउंड तक, ये उसमें सहायता करते हैं और कॉम्प्लीमेंट्री सप्लीमेंट्री रोल निभाते हैं गवर्नमेंट का, स्टेट गवर्नमेंट का भी, सेंट्रल गवर्नमेंट का भी लोगों तक। आपने देखा ही होगा कि बहुत सारी जब डिज़ास्टर मैनेजमेंट के आस्पेक्ट चल रहा होता है, जब पोस्ट डिज़ास्टर सिचुएशन होती है तो बहुत सारे एनजीओ जाके लोगों के लिए रहने के लिए प्रबंध करते हैं, उनके खाने पीने का प्रबंध करते हैं, तो गवर्नमेंट को इफेक्टिवली अपनी पॉलिसीज़ को लगाने में भी इनका क्या है, योगदान रहता है। इसके अलावा आप और भी इनके रोल हैं, सर्विस रोल है in particular, flexible mechanism provide करते हैं जहां पर सोशल और इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स को रिस्पॉन्ड किया जाता है। इसके अलावा it caters to group range of public goods that exceed what government can do और society is willing to support. So जहां पर गवर्नमेंट किसी भी मुद्दे को लेके अपना प्रयास तो करती है, परंतु गवर्नमेंट की अपनी क्या है, एक दायरा है, हर किसी को नहीं कर सकते। साथ में कुछ बहुत मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज होती हैं जो मुख्य धारा से बाहर हैं, कई बार वो गवर्नमेंट के नेट से छूटी जाती हैं, तो वहाँ पर भी ये सर्विस रोल अपना अदा करते हैं। यहाँ तक कि इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट्स को दूर करने के लिए ट्रैक टू डिप्लोमेसी जिसे हम बोलते हैं, वहाँ पर भी NGOs की योगदान है। बहुत सारे पब्लिक इनिशिएटिव्स जैसे अमन की आशा जो प्रोग्राम है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, वहाँ पर ऐसे प्रयास हुए हैं कि दोनों जो देश हैं उनके संबंध अच्छे हो सकें। तो ये मैंने इंडिया का एग्जाम्पल बताया। वर्ल्ड ओवर भी आप देखेंगे पीस को लाने में एनजीओ महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। On the behalf of the governments track two diplomacy के थ्रू ये कॉन्फ्लिक्ट रिजोल्यूशन का भी काम कर सकते हैं। सो एनजीओ का रोल बहुत सारा है, इंटरेस्ट, गरीब लोगों के इंटरेस्ट को देखना और इन्वायरमेंट को बचाने के लिए प्रयास करना। बहुत सारे एनजीओ नदियों से, पहाड़ों से जुड़े हुए हैं। जैसे एक एनजीओ है, आप ध्यान रखिएगा, इस, इसका, जो एक सोसाइटी, ये एनजीओ है, ये पर्टिकुलरली हिमाचल में काम करता है और भी जगह पर अब जा रहा है, और प्रधानमंत्री मोदी जी ने इसके बारे में बात करी है मन की बात में, हीलिंग हिमालयाज। सो ऐसी, ऐसे एग्जाम्पल्स आपको कोट भी करने पड़ेंगे। कम्युनिटी को डेवलप करने के लिए डेवलपमेंट ऑफ कम्युनिटी ये है, जैसे वन गुजर्स या फिर जो ट्राइब्स हैं उनकी, उनके एस्पेक्ट को सामने लाने के लिए वन गुजर एक कम्युनिटी है जो शिवालिक रेंजेस में रहती है, उत्तराखंड, हिमाचल और उत्तर प्रदेश में भी। ये भी आज आप सर्च करिएगा जाके। और बेसिक सोशल सर्विस प्रोवाइड करना भी इनका उद्देश्य होता है। बहुत सारे, चाहे वो शिक्षा के क्षेत्र में हो, हेल्थ के क्षेत्र में हो, करते हैं, जैसे हेल्प एज इंडिया, राइट, या फिर आपका, अ, अ, आपके बहुत सारे और एनजीओ हैं, गिव इंडिया फाउंडेशन, ये सब आप आज जाके देखिएगा। या फिर आपका जो, अ, और ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि दान उत्सव जैसे, अ, प्रो-, अ, प्रोग्राम को आगे लाती हैं। या फिर एक और एनजीओ, एनजीओ सोसाइटी है, वो है खालसा एड। ये सब आप अखबारों में पढ़ेंगे तो लगातार इनकी न्यूज़ आती रहेगी। सो बिल्डिंग कम्युनिटी पार्टिसिपेशन, ये ऑल्टरनेटिव पर्सपेक्टिव देते हैं गवर्नमेंट के अलावा कैसे समाज को आगे लाया जा सकता है, समाज को पार्टिसिपेटरी एस्पेक्ट में लाया जा सकता है। कम्युनिटी का पार्टिसिपेशन बहुत ज़रूरी होता है मीनिंगफुल डायलॉग के थ्रू कम्युनिटीज़ के बीच में, और जो डिसएडवांटेज सेक्शन है जैसे स्लम्स में जो लोग रह रहे हैं या शिक्षा से स्वास्थ्य से विहीन जो लोग हैं, बंजारे कम्युनिटीज़ हैं, घर नहीं है, ऐसे लोगों को इनके साथ संवाद करके भी प्लूरलिज्म और डाइवर्सिटी ऑफ फ्रीडम लाते हैं। एक ये वो दायरा भी है समाज का जहाँ पर जो सेक्टेरियन वॉयलेंस के बाद, जैसे कि दंगों के बाद लोगों को एक साथ लाने का काम होता है, जहाँ पर प्लूरल एस्पेक्ट मतलब विभिन्न विचारधाराओं को एक साथ लाने का प्रयास करा जाता है और डाइवर्सिटी और फ्रीडम को भी इंश्योर कराया जाता है। और इंडिया के डाइवर्स कल्चर को बचाने के लिए भी बहुत सारे एनजीओ काम करते रहते हैं, चाहे वो म्यूजियम्स के या हेरिटेज को बनाए रखना या फिर नदियों को क्लीन करने का एस्पेक्ट हो या फिर रिलीजियस जो टूरिज्म है उसको एनवायरमेंटली फ्रेंडली कैसे बनाया जाए या टूरिज्म एज अ होल को कैसे बनाया जाए, शिक्षा का साथ में शिक्षा का प्रसार कैसे हो कि हम अपनी हेरिटेज को भी उसमें समावेशी कर सकें या फिर इवन म्यूजिक के थ्रू, ठीक है। तो जैसे आप देखते हैं यहाँ पर एक एग्जाम्पल है, तो कैसे कुछ NGOs क्या करते हैं, प्रिजर्व कर रहे हैं, प्रमोट कर रहे हैं इंडिया की डाइवर्स कल्चर को, डाइवर्सिटी को। So for an example SPIC MACAY is a society for promoting India's classical music and culture amongst youth. तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये स्पिक मकाई है और ये दिल्ली में non profit voluntary non political एक मूवमेंट है और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये स्टूडेंट पार्टिसिपेशन हो रहा है और इंडिया का जो कल्चर है उसको बढ़ाने में ये बहुत मदद करते हैं, पर्टिकुलरली पर्टिकुलरली म्यूजिक के एस्पेक्ट्स में। स्पिक मकाई को एक बार जाके आप देख लीजिएगा। सो, ये है बेसिक सा इंट्रोडक्शन जो ngo क्या है, इनके characteristics क्या हैं, कैसे रजिस्टर होते हैं, विभिन्न इनके एग्जाम्पल्स किन क्षेत्रों में काम करते हैं, ये आपको लेक्चर से देखने को मिला। तो आप जुड़ सकते हैं मेरे साथ UPPSC preparation by Shekhar, और यहाँ पर इस टेलीग्राम चैनल पे आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं, डिस्कशंस मेरे साथ भाग ले सकते हैं। मैं ये बताना भी आवश्यक समझता हूँ आपको कि मैं 2015 बैच का UPPSC में सेलेक्टेड कैंडिडेट रहा हूँ और मैंने ग्राउंड पे डिस्ट्रिक्ट मुरादाबाद में as a sub divisional level पे काम किया है। सो मैं अपना अनुभव भी आपसे शेयर करूंगा कुछ दिनों में एक अलग वीडियो के माध्यम से। एनजीओ का बेसिक्स मैंने इस माध्यम इस लेक्चर के माध्यम से आपको बताया और मैं इसमें इश्यूज़ क्या इन्वॉल्व हैं, यूपी में कौन से एनजीओ काम कर रहे हैं, इसके बारे में अगले लेक्चर में आपको रूबरू कराऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।